अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप लोग? आप लोगों का Lubna kitchenn में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ shami kabab। तो जिसके लिए देखते हैं, तो ये मैंने पाव किलो गोश्त लिया है और एक प्याली चने की दाल है, छोटी प्याली, और फिर नमक है एक चम्मच, ज़ीरा है, गरम मसाला है, लाल मिर्ची और ये है नारियल सूखा और ये हरी मिर्चें हैं। अब हम सब चीज़ मसाले, सूखे मसाले सब इसमें डालते हैं, अदरक लहसुन का पेस्ट वगैरह। और फिर इसमें जाएगी चने की दाल और पानी और थोड़ा सा एक मैंने प्याज डाली है काट के और थोड़ा सा तेल डाल के मैं इसे प्रेशर कुकर करूँगी जब तक गोश्त ना गल जाए। अब ये देखिए गोश्त गल गया है हमारा, तो अब मैं इसे मिक्सर में डाल के गरम-गरम ही पीस लूँगी ताकि जल्दी-जल्दी सब चीज़ें पिस जाए। ये देखिए मिक्सचर भी मेरा तैयार हो गया है। अब मैं लूँगी सौंफ, धनिया और ज़ीरा, ये मुझे भूनना है सूखा, एक एक चम्मच तीनों चीज़ें ली है। ये देखिए मैंने सब मसाले भून के पीस लिए हैं और फिर ये पिसा मसाला मैंने अपने कबाब के मिक्सचर में डाल दिया। अब ये लिया मैंने पुदीना और हरा धनिया, आप अपने हिसाब से लीजिए जितना आपका गोश्त है। और फिर ये मैंने एक प्याज बारीक कटी हुई, अदरक बारीक कटा हुआ, अदरक और लहसुन, ये हरी मिर्चें बारीक कटी, एक नींबू का अर्क चाहिए मुझे। अब मैं ये सब इसमें डालूंगी सब सामान और इसे अच्छी तरह मिक्स कर दूंगी। आप इसी वक्त आप इसका नमक मिर्च सब टेस्ट कर लीजिए, मिक्स करके जो कम हो वो आप डाल दीजिए। इस तरीके से ये सारी चीज़ें इसमें डाल के अच्छी तरीके से आप इसे मिक्स करना है। फिर इसके अंदर नींबू का रस भी निचोड़ूंगी मैं और फिर इसे अच्छी तरीके से मिक्स करके इसके कबाब बनाने शुरू करेंगे। तो ये देखिए मेरा मिक्सर, मिक्सचर भी एकदम मिक्स हो गया है अच्छी तरीके से। अब मैंने एक छोटा सा पेड़ा इसमें से लिया और इसको अपने हाथ से कबाब का शेप देना शुरू किया। इसको दबा दबा के कबाबों का शेप दीजिए। आपको जिस शेप में भी बनाने हैं कबाब, वैसे shami kabab इसी शेप में ही बनाए जाते हैं।
तो इसी तरीके से आप सारे shami kabab बनाकर रख लीजिए। अगर आपको जितना चाहिए, बाकी आप फ्रिज में भी रख दीजिए, दो तीन दिन तक ये ख़राब नहीं होगा। अब ये मैंने बना लिए हैं। अब तेल गरम किया तवे पर और मैंने एक एक करके ये रखे shami kabab इस पे तलने के लिए। अब एक तरफ से थोड़े से गोल्डन हो जाएं तो इसे दूसरी तरफ से पलट दीजिए आहिस्ता आहिस्ता से। माशाल्लाह से बहुत बेहतरीन बने हैं। ये देखिए कलर भी कितना खूबसूरत आया है। तो दोनों तरफ से अलट पलट कर सेक लीजिए अच्छी तरीके से थोड़े थोड़े तेल में। और आप इसे रोटी से, चावल से, पुलाव से, जिस चीज़ से भी आप खाना चाहें, ये स्टार्टर के लिए बहुत अच्छा है। कोई मेहमान आए आप इसे बनाकर खिला सक, एक डिश के तौर पर रख सकते हैं। ये देखिए मैंने इसे उतार लिया है। अब दूसरे भी इसी तरह मैंने सारे कबाब तल के इसे निकाल लिए हैं। थोड़े थोड़े तेल में आप अच्छी तरीके से इसे तल लीजिए जब तक ये गोल्डन ना हो जाए। और इसे हरी चटनी और प्याज के साथ सर्व कीजिए। तो आप लोग मेरे तरीके से बनाइए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरी डिश को लाइक कीजिए। अगर पसंद आए तो लाइक कीजिए। मुझे दुआओं में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।